स्वागत है आपका एलाइव 24 में किये इसके साथ ही लोगों से अपील की है कि देश का हर व्यक्ति अधिक से अधिक पेड़ लगाए नीम पे हमारी शुरू से ही परियावरण पे नीम पे और समाज सेवा में रुजहान था तो उसके रुजहान के लिए मैंने अपने सर्विस को पीच में ही भी ब्रेक लेकर करके पूर्ण रुपेड हम समाज सेवा में आ गए मेरा यह मानना है कि अधि आपने जीवन में परियावरण के लिए काम नहीं किया तो किस हक से आप जो है मैं डेली आक्सिजन ले रहे हैं यह आक्सिजन मुफ्ट में मिल रहे हैं इसलिए ले रहे हैं कोई रुखने वाला नहीं है लेकिन नेचर जो है ना इसको देख रहा है जिसको किसी ने किसी रूप में आप भगवान करते हैं अल्ला करते हैं इस्वर करते हैं तो जो आदमी अभी तक एक भी पेड़ नहीं लगाया उसको सांस लेने का कोई हक नहीं है मुझे मेरा यह मानना है दूसरी चीज यह है कि हम परियावरण को ऐसा बनाएं इतनी जादे में इससे में क्लाइमेंट चेंज और ग्लोबल वार्मिन हो रही हैं गलेसियर पिघल रहे हम कहां हैं चुकि हम इस देश के हम इस संसार के सबसे पिछड़े तम पिछड़े तम देशों में से एक है इसल मैं सिर्फ एक आना चाहता हूं कि आप अधिक से दिक पेंड लगाएं मैंने नीम का बिक्षा रोपन एकतिस हजार बिक्षा रोपन कराया हम फिलहाल जो है इस रिराम इस्ट्रेक्ट साल्वेंट के साथ हम लोग टाइप हैं नीम प्लांटेशन पे यह नीम हमको लब्द कर आया है करीब 10,000 का पेंड इनों ने दिया है कि साह85 आप लगाई है क्योंकि हम तो नीम रत्म हैं हम तो पर्यावण मिट्र हैं हम तो पर्यावण प्रहरी हैं हम तमान संब्लम हमको मिल चुका है तो हम एक काव 11,000 नीम के पेड़ इनके कॉंस्टिबिस्टों से लगा रहे हैं मैंने खन्ना जी को चिठी लिखा जो यहां के नगल विगास मंत्री हैं कि आप हमको प्लेश दीजिए हमको इफकों ने भी दिया है 25,000 पेड़ यह तमाम पेड़ हम लगाएंगे और लगा के सुंदर लखनाओ बनाएंगे ये थी लखनाओ से खुर्शीद आलम की रिपोर्ट बने रहे हमारे साथ और देखते रहे है अलाइफ 24 देश और दुनिया की सबसे पहले ख़बर पाने के लिए हमारे अलाइफ 24 न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें